दोस्तो राजकुमार हिरानी के डारेक्शन में बनी फिल्म त्री इडियेट्स पॉलिवुड की मोस्ट आइकॉनिक फिल्मों में से एक है ये फिल्म साल 2009 में रिलीज हुई थी और इसने बॉक्स ओफिस पर कई रिकॉर्ड बनाएं थे आमिर खान, आर्माधवन, शर्मन जोशी, बूमन इरानी और करीना कपूर खान स्टार इस फिल्म ने ओडियन्स को काफी इंप्रेस किया था वहीं फैंस काफी समय से इस फिल्म के सीक्वल की भी डिमान कर रहे थे वहीं अब आक्ट्रस करीना कपूर ने अपने लेटिस्ट इंस्टाग्राम पोस्ट से इस खबर पर अपने अजब रियाक्शन से पकी मुहर लगा दी है कि त्री इडिट्स का सीक्वल आ रहा है बता दे कि करीना कपूर ने अपने ओफिशिल इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक वीडियो शेयर किया है इस क्लिप में करीना हैरानी के साथ रियक्ट करती हुई नज़र आ रही है वीडियो में आमिर, आर्मादवन और शेयर मन जोशी की एक प्रेस कॉंफरेंस में बैटे हुए की तस्वीर नज़र आ रही है और इस पर त्री इडियो भी लिखा हुआ है इस तस्वीर की और इशारा करते हुए करीना हैरानी के साथ कहती नज़र आती है कि मुझे अभी पता चला है कि जब मैं चुटी पर गई थी तो ये तीनो कुछ ला रहे हैं प्रेस कॉंफरेंस का क्लिप जो चाया हुआ है वो सिक्रेट हम से छुपा रहे हैं कुछ तो गड़बढ है प्लीज ये मत कहना कि ये शर्मन जोशी का मोवी प्रमोशन है मुझे लगता है कि ये सीक्वल प्लानिंग कर रहे हैं लेकिन सिर्फ ये तीनो मेरे बिना कैसे I just got to know कि when I was on holiday that these three were up to something this press conference का clip that is going around is from that secret that these three are keeping from us like something is fishy and these don't say that this is Sharman का सा movie promotion I think they are cunning for a sequel but only these three like how can without me I don't think even Baman knows about this calling Baman right now to check आके चल क्या रहे है यार this smells like a sequel for sure आपको बतात नहीं कि कुछ दिनों पहले Rajkumar Hidani ने भी मीडिया से बाच्छूीत में इस ख़ब को confirm किया था कि Three Idiots का sequel आएगा और उन्होंने franchise को लेकर कहा था कि अभी इसकी scripting चोल रही है इसके लिए वो अपने co-writer अभिज़ाद जूशी के साथ काम कर रहे है डारेक्टर ने फिल्म की कास्ट, plot और ये कब फ्लोर पर आएगी इस detail का खुलासा नहीं किया है बता दे कि साल 2009 की ब्लॉक बस्टर फिल्म Three Idiots में आमिर खान के साथ करीना का पूर भी नज़र आए थी 55 करोर के बज़ट में बनी इस फिल्म ने टिकेट खिलकी पर शानदार 400 करोर का collection किया था फिल्म में आमिर और करीना के जोड़ी के लिए एकसाइटेड है वेल आप कितने एकसाइटेड है Three Idiots के सीक्वल के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट का ज़रूर बताएं और बागी खबरों के लिए देखते रहिए जनता की आवाज जनता की आवाज यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें साथी बैल आइकन जरूर दबाएं